Straddle option chain, शायद ये नाम आपने पहले कभी सुना हो या हो सकता है कभी ना सुना हो, क्योंकि हमने इससे पहले शायद हमने straddle option chain होती है ये भी नहीं पता था, या हो सकती है ये भी नहीं पता था। तो क्या होती है straddle option chain, किस किस चीज़ में आपको किस तरह से आपके ऑप्शन बाइंग और सेलिंग में, आपके स्ट्रेडल्स बनाने में, स्ट्रेडल बाइंग सेलिंग में, यहाँ तक कि स्ट्रैंगल बाइंग सेलिंग में, या आपको रेंज बताने में किस तरह से straddle option chain आपको मदद करती है, ये आज हम इस वीडियो में देखेंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं करमवीर सिंह, apnatrader में आपका स्वागत है। तो धन ने अपने option trader ऐप पे, जो कि मैं अभी स्क्रीन पे आपको मैं दिखाऊंगा, उस पे ये नया फीचर लॉन्च किया है, जिसमें हम स्ट्रेडल जो एक पॉइंट पे हम स्ट्रेडल जो लेते हैं उसकी पूरी चेन जो है वो क्या होती है वो मैं समझाऊंगा आपको अभी। लेकिन सबसे पहले हम देखते हैं स्ट्रेडल क्या होता है। जैसे एट द मनी जो होता है उस पर अगर आप कॉल और पुट दोनों बाय करते हैं तो हम इसे long straddle बोलते हैं, उस पर हम कॉल और पुट सेल करते हैं तो उसे हम Short straddle बोलते हैं। तो बेसिक स्ट्रेडल ये होता है, लेकिन ये जरूरी नहीं है कि आप ये एटीएम में ही करें। आप एटीएम से जो है वो एक गैप ऊपर या एक गैप नीचे भी ये चीज़ कर सकते हैं, थोड़ा और ज़्यादा ऊपर या और ज़्यादा नीचे जाके भी ये कर सकते हैं। लेकिन ये करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, कब करना चाहिए, वो सब भी हम इस इसमें देखेंगे। तो आइए अपन आते हैं। आ, ये आप देख सकते हैं कि option trader का आ, ये जो है ये इंटरफेस है धन का। आप इसमें वॉच लिस्ट में आके जो है वो किसी भी मान लीजिए अगर आप जैसे ये बैंक निफ्टी का फ्यूचर वगैरह देखते हैं तो आपको इसमें ये option chain इस तरह से दिखाई देती है। तो option chain में आपके जो है कॉल के प्राइस, पुट के प्राइस, उनका वॉल्यूम क्या, डेल्टा क्या, थीटा है, वो सारा उसमें डिटेल रहता है। उसी तरह का डिटेल आपको जैसे ये option chain का डिटेल होता है वही आपको देखिए ये जो अंडरलाइन यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है इस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो ये आपको मिलता है straddle chain. तो ये नया फीचर उन्होंने डाला है, वेरी यूजफुल फीचर गाइस, तीन चीज़ों में हेल्प करता है। अभी, अभी मैं आपको यहाँ दिखाऊंगा, देखिए। तो ये देखिए ये बहुत सिंपल सा आपका प्राइस है। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो फैक्टर है वो सिर्फ ये है कि इस समय क्या आपका प्राइस चल रहा है और उस एटीएम पे इस समय जो है वो स्ट्रेडल का क्या कॉस्ट है, ठीक है। तो ये आप चाहें तो निफ्टी में देखें, चाहे तो बैंक निफ्टी में देखें, चाहे तो फिन निफ्टी में देखें, या आप किसी भी शेयर में भी देख सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैं किसी शेयर में let's say ICICI में मैं देखना चाहता हूं तो मैंने आईसीआईसीआई बैंक मान लीजिए मैंने सेलेक्ट किया। किसी भी शेयर में देख जो एफएनओ में ट्रेड होता है उसमें आप देख सकते हैं। तो देखिए अभी इसका प्राइस चल रहा है आठ सौ नब्बे रुपये। तो option chain क्या बोलती है वो हम यहाँ पे समझते हैं। देखिए आज जो है वो बारह अप्रैल है और ये आईसीआईसीआई का ये मंथली जो है कॉन्ट्रैक्ट है, तो यानी इसकी एक्सपायरी जो है वो आपको यहाँ पे दिखाई देगी सत्ताईस अप्रैल, यानी अभी से पाँच दूनी दस एक ग्यारह, ग्यारह सेशन, आज बुधवार है, आ, एक गुरुवार आएगा, उसके बाद दो हफ्ते और हैं, तो ग्यारह सेशन में जो है वो आपका ये अभी जो आठ सौ नब्बे रुपये जो एट द मनी है उसका स्ट्रेडल अभी ट्वेंटी नाइन रुपीज़ में सेल हो रहा है। आज का दिन खत्म हो चुका है तो ग्यारह दिन बचे हैं। तो इसका मतलब क्या है, पहली बात तो ये ये देखिए, ये जो ये फैक्टर है, ये इसमें सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है। ये ये और भी सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दिखती है, डेल्टा कितना है, गामा कितना है, वेगा कितना है, है इसमें जो थीटा होता है वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। लेकिन सबसे पहले हम प्राइस की बात करते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है। तो ये क्या दिखाता है, पहली बात तो ये क्या दिखाता है, तो ये बोल रहा है कि अगले दो हफ्ते में आईसीआईसीआई बैंक या तो यहाँ से तीस रुपये ऊपर या तीस रुपये नीचे जाने की संभावना है। तो जो कॉल राइटर्स और पुट राइटर्स जो हैं, जो यहाँ और इसके आसपास जिन्होंने कॉल या पुट राइट किया है, उनका ये मानना है कि इन अगले ग्यारह सेशंस में आईसीआईसीआई बैंक मैक्सिमम तीस रुपये ऊपर या मैक्सिमम तीस रुपये नीचे जाने की संभावना है, ये रेंज है। तो अब इससे आप क्या है, ये आपका पहला आउटपुट हो गया, आपको ये एक रेंज पता लग गई। तो अब इसका बेनिफिट कैसे ले सकते हैं, इसमें फ़ायदा ये है एक तो कि अगर आपको स्ट्रैंगल सेल करनी है, मान लीजिए आईसीआईसीआई बैंक की स्ट्रैंगल अगर आपको सेल करनी है तो आप तीस पॉइंट ऊपर और तीस पॉइंट नीचे ये छोड़ दें, उससे थोड़ा और बाहर निकल कर ही आप कॉल और पुट सेल करें। ये आपको एक बेनिफिट मिल जाता है कि एक्सपेक्टेड प्राइस रेंज ये साठ रुपए का रेंज है, तीस ऊपर तीस नीचे। अगर मान लीजिए आप स्ट्रैंगल भी नहीं बेचना चाहते हैं, मान लीजिए आप कॉल भी बेचना चाहते हैं, ठीक है, मान लीजिए आपने एक लॉट आईसीआईसीआई का लेके रखा है और उसका कॉल बेचना चाहते हैं, तो किस पॉइंट पे वो आपको कॉल बेचना चाहिए? कम से कम तीस रुपए से ज़्यादा ऊपर के प्राइस पे आप कॉल बेचेंगे तो चांसेस हैं कि आपका call out of the money जो है वो आए और जो पूरा प्रीमियम है वो आपको मिल जाए। हुँ? और इन द मनी आ जाए तो आपका जो लॉट है वो निकाल दीजिए। इसी तरह से अगर आप कैश सिक्योर्ड पुट लेना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आईसीआईसीआई बैंक में पुट लेना चाहते हैं, तो वो कम से कम तीस पॉइंट नीचे, यानी कि अभी आठ सौ नब्बे है तो वहाँ से एक, दो और तीन, तो ये आठ सौ साठ या उससे नीचे का पुट आप खरीदेंगे तो हाई चांस है कि वो इन द मनी नहीं आएगा, out of the money zero value पे ख़त्म हो जाएगा, तो पूरा प्रीमियम आपको मिल जाएगा। लेकिन अगर इन द मनी आ जाए तो कैश सिक्योर्ड पुट है, आप बाय कर लीजिए। तो इसी तरह से यहाँ से एट नाइन्टी से एक दो तीन नौ सौ बीस रुपये ऊपर और एक दो तीन आठ सौ साठ रुपये नीचे, तो आपका आठ सौ साठ से नौ सौ बीस का एक रेंज बन गया है। अगर आपको कॉल सेल करना है तो उससे ऊपर सेल करें, पुट सेल करना है तो इससे नीचे सेल करें, स्ट्रैंगल आपको सेल करना है तो इन दोनों से बाहर निकल के आप स्ट्रैंगल सेल करें, ज़्यादा प्रॉफिटेबिलिटी के चांस आपको वहां पे है। तो ये आपको इस तरह से जो है हेल्प करता है। स्ट्रेडल आपको सेल करना है दोस्तों तो आप मतलब जैसे कई बार मैं बोलता हूँ, आपने आप, मैं, मुझे सुना होगा टेलीग्राम ग्रुप में बोलता हूँ कि भाई मैंने स्ट्रैंगल लिया है विथ पॉजिटिव बायस, मैंने स्ट्रैंगल लिया है विथ नेगेटिव बायस। तो ये जो बायस का मतलब क्या हुआ, जैसे ये जरूरी नहीं है कि आप स्ट्रैंगल लें तो twenty eight point nine five पे ही वाला लें, मतलब एट नाइन्टी पे ही लें, जरूरी नहीं है। आपकी इच्छा कर रहे हैं, आपको लग रहा है कि नहीं मार्केट थोड़ा सा ऊपर जा सकता है, मार्केट थोड़ा सा ऊपर जा सकता है। तो आप 890 की बजाय आप जो है 910 का मान लीजिए आप स्ट्रेंगल सेल करते हैं, तो इसका बेनिफिट क्या है सोचिए, मतलब समझिए, जरूरी नहीं कि आपको 890 का ही स्ट्रेंगल सेल करना। आपको लगता है कि नहीं यहाँ से मार्केट का मोमेंटम थोड़ा ऊपर है तो मैं थोड़ा ऊपर जाके स्ट्रेंगल सेल करता हूँ, तो उससे फ़ायदा क्या होता है। मान लीजिए मैं 910 का स्ट्रेंगल में सेल करता हूँ, तो पहली बात तो जो है वो 29 की बजाय मुझे 32 रुपीज़ मिले, मुझे थोड़ा एक्स्ट्रा पैसा मिला। और मेरी जो रेंज है कि जिस रेंज में अगर स्ट्रेडल में प्रॉफिट कब होता है, आपकी रेंज बनती है, जैसे ये 890 है और इसको मैं मोटा मोटा रफली अगर मैं तीस रुपये मान लूँ तो ये जो 10 20 30 इधर और 10 20 30 इधर, तो ये 60 रुपये की जो रेंज बनी, अगर इसके अंदर कहीं भी अगर जो है वो आ, क्या बोलते हैं प्राइस आता है तो मैं ओवरऑल प्रॉफिट में रहूँगा, उसके बाहर प्राइस निकल गया तो मैं लॉस में चला जाऊँगा। ये होता है जब आप स्ट्रेडल सेल करते हैं। तो ये 890 का, लेकिन जब आप 910 पे अगर आप स्ट्रेडल सेल कर रहे हैं तो आपका रेंज वो बढ़ के तीस तीस रुपये से बढ़ के या उनतीस उनतीस रुपये से बढ़ के जो है बत्तीस बत्तीस रुपये हो गया। तो अभी आपके पास चौंसठ से पैंसठ रुपए का थोड़ा मतलब बड़ा रेंज हो गया और उस रेंज का सेंटर जो है वो 910 पे आ गया, तो आपका थोड़ा सा पॉजिटिव बायस भी आ गया और उसके ऊपर और बड़ी रेंज बनी। तो ये एक एडिशनल आपको जो है वो वो बेनिफिट मिल जाता है कि अगर आप इस तरह का ट्रेड लेना चाहते हैं। ट्रेड लेना बहुत ही आसान है। अगर आपको जैसे मान लीजिए 910 पे आपको बाय करना है तो स्ट्रेडल सीधा बाय कर सकते हैं, सेल करना है तो सीधा सेल कर सकते हैं, या उससे पहले उसको बिल्डर में उसका ग्राफ देखना है तो अगर बाय करने का ग्राफ देखिए ये आपके सामने है, सेल करना है तो आप इस पर एस एस क्लिक कर देंगे तो ये सेल हो जाएगा। अब आप देख सकते हैं कि ये इस समय प्राइस यहाँ पे है और हमने पॉजिटिव बायस के साथ लिया है। पॉजिटिव बायस का मतलब है कि हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि मार्केट थोड़ा ऊपर की तरफ जाएगा, तो मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा तो हमारे जो ग्राफ के सेंटर में आ जाएगा और फिर वहाँ से दोनों तरफ जो है वो इक्वल रेंज है हमारी। इस तरीके से आप बड़ी आसानी से इसमें ट्रेड भी ले सकते हैं। तो ओवरऑल दोस्तों ये straddle option chain जो है वो मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा फीचर है। अगर आप धन ऑलरेडी यूज़ करते हैं तो इसे ज़रूर यूज़ कीजिएगा और अच्छा ट्रेड आपको मिल सकता है। अगर आप धन नहीं यूज़ करते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप ज़रूर रजिस्टर कीजिए। आ, बहुत अच्छे अच्छे इनके फीचर्स हैं ऑप्शन ट्रेडिंग और फ्यूचर ट्रेडर्स के लिए। So that's it guys, I hope video आपके लिए हेल्पफुल रहा हो। अगर हेल्पफुल रहा हो तो एक थम्स अप दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye.